RD SHARMA solution है ये class 12 chapter 13 derivatives as a rate measure. Exercise हम देख रहे हैं 13.2। यहाँ पर है the top of a ladder 6 metre long is resting against a vertical wall on a level pavement. अब ये क्वेश्चन जो है इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये आपकी ऐसी दीवार है, ये लैडर यानी कि सीढ़ी रखी है। अब ये सीढ़ी जो है इस तरीके से खिसक रही है या नीचे की तरफ जा रही है। पहला क्वेश्चन ये है कि आपको कुछ चीजें इसमें करनी है और इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास जैसे पिछला क्वेश्चन था, हम ये लैडर की केवल लेंथ दी है हमें और तो कुछ नहीं दिया हुआ है, तो इस लैडर की लेंथ को हम लिख लेंगे, ये तकरीबन 6 मीटर है, है ना। और इसको हम मान लेते हैं एक्स और इसको हम मान लेते हैं वाई। तो हमें कुछ नहीं करना है। पहली चीज तो ये दिया हुआ है कि जो इन्होंने कहा है कि एक स्पीड दी हुई वो है 0.5 metre per second, it is sliding away from the wall. तो ये स्लाइड कहां कर रही है, इस डायरेक्शन में। तो ये dx यानी कि dx by dt, rate of change of जो यहाँ की लेंथ है, मतलब ये जिस तेजी से खिसक रही है, वो आपको 0.5 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है, है ना। एक और इन्होंने कंडीशन दी है, वो हम बाद में करेंगे। पहले ये देखिएगा कि जब दोनों का रेट सेम हो, यानी कि यहां से खिसकने का रेट सेम हो और यहां से खिसकने का रेट सेम हो, वैसे तो सेम ही होना चाहिए, होता ही है, ये जितना यहां से खिसकेगी उतना यहां से खिसकेगी। तो ये dx by dt यानी ये वाली खिसकने की दर और ये वाली खिसकने की दर दोनों बराबर है। आप ऐसी दो कंडीशन है। तो हमारे पास पहले क्या हम इक्वेशन बनाएंगे, इक्वेशन कैसे बनेगा, ये x है, ये y है, ये 6 है, तो x square plus y square बराबर 6 स्क्वायर, ये आपकी इक्वेशन बन गई। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, 2x और dx by dt plus 2y dy by dt बराबर, ये तो कांस्टेंट है, 36 है वैसे, ये जीरो हो जाएगा। तो ये 2 2 हटा देता हूँ, 2 सब सब डिवाइड कर दीजिए 2 से हर एक एलिमेंट को। अब x dx by dt बन जाता है आपका minus y dy by dt। अब आप देखिए, मैंने आपसे जैसे बताया था dx by dt 0.5 है, तो यहाँ पर आप dx by dt की जगह 0.5 रख दीजिए, ये आपके पास ऑलरेडी है, यहाँ पर मैं 0.5 रख, यहाँ क्या है आपके पास x। अब इन्होंने कहा कि at the moment when the foot of the ladder is 4 metres from the wall, तो यहां से यहां जो जब 4 होगा तब क्या हो गया, x कितना है 4, ये माइनस वाई है, माइनस वाई आपके पास है, और माइनस वाई निकालने का कोई तरीका है अपने पास क्या, देखिए निकाल सकते हैं। क्यों, अगर ये 4 है ये 6 है तो ये y कितना निकलेगा, क्योंकि 6 स्क्वायर बराबर 4 square plus y square, y square कितना बनेगा 36 माइनस 4 4 16, ये आपका बनता है 36 माइनस 16 यानी कि ये तो 20 बना दिया है ना, और 20 होता है 4 5 20, और रूट करेंगे इसका तो 2 रूट फाइव बनाए, तो ये आपका y 2 रूट फाइव होगा उस समय, जब ये 4 होगा तो मैं y की जगह 2 रूट फाइव कर देता हूँ और dy by D T, तो dy by dt यहाँ से निकल के आ गया। यहाँ अगर आप 2 रूट फाइव लिखते हैं, 2 2 करते हैं पॉइंट दोनों को रूट फाइव रूट फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे कि ये आपका माइनस माइनस था ही अपने पास और वन बाय रूट फाइव, और जो यूनिट क्या होगी ये तो आप जान रहे हैं क्योंकि मीटर में है और रेट है तो मीटर पर सेकंड हो गया। ये पहली कंडीशन हुई, मतलब पहली चीज जो इन्होंने मांगी। दूसरी चीज ये कहते हैं जब dx by dt बराबर dy by dt हो जाए, जो मैंने आपको यहाँ भी बताया था, तब क्या होगा। तो यहां पर देखिए ये इससे हम आगे बढ़ेंगे, dx by dt और dy by dt बराबर हो गए, यानी x बराबर माइनस वाई हो गया। अब इसको क्या करेंगे, इसको उठा के इसमें डाल दीजिए, इस वाली इक्वेशन। तो क्या बना, एक्स स्क्वायर, और अच्छा मैं y की जगह अगर x, इस y की जगह माइनस एक्स डालता हूँ, है ना, y की जगह हम यहाँ पर हम y की जगह माइनस एक्स डाल रहे हैं, y स्क्वायर होगा तो माइनस एक्स स्क्वायर होगा, यानी कि एक्स स्क्वायर ही बनेगा। तो x square plus x square बराबर थर्टी सिक्स, यानी कि टू एक्स स्क्वायर बराबर थर्टी सिक्स, एक्स स्क्वायर बराबर आपका आ गया अट्ठारह, एक्स बराबर अंडर रूट एटीन। तो एटीन होता है नाइन टू ज़ा एटीन, तो ये three square into two root देंगे तो थ्री रूट टू आए, तो ये आपका x बराबर थ्री रूट टू मीटर आ गया। A balloon is in the form of a right circular cone surmounted by a hemisphere. तो इसका मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूं पहले। देखिए ये आपका कोन है नीचे और यहाँ पर ये आपका हेमिस्फीयर है। अ बलून इस एक बलून इस तरीके से बना हुआ, diameter is equal to the height of the cone. Diameter जो है वो कोन की हाइट के बराबर है, यानी कि टू आर बराबर एच है बेसिकली। और is being inflated, how fast is its volume changing with respect to its total height when height is nine centimetre. तो हमको इक्वेशन बनानी पड़ेगी और ये वॉल्यूम के सिलसिले में बनानी पड़ेगी। तो अब आप देखिए वॉल्यूम कैसे बनेगा, पहले आपको थोड़ा सा डिटेल में बता दूं। देखिए ये हेमिस्फीयर है, रेडियस इसका ये है, रेडियस इसका ये है, यानी कि ये पूरा का पूरा डायमीटर है, और ये डायमीटर जो है वो हाइट के बराबर बताएगा। मतलब ये जो डायमीटर है टू आर यहां से यहां तक, वो आपका इस हाइट के बराबर है, ठीक है। तो आप देखिएगा इसकी कुल हाइट कितनी हो गई, इस पूरे की कुल हाइट है यहां से यहां तक, इसकी पूरी हाइट हम कैपिटल एच मान लेते हैं। तो कैपिटल एच क्या बन रहा है यहां से, अगर हम ये रेडियस माने और ये हाइट माने तो एच प्लस आर हो गया। लेकिन क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो हाइट है, जो ये जो ना आपका डायमीटर है equal to height of the cone, diameter होता है two R, height of the cone H है, तो एच की जगह आप टू आर रख सकते हैं, है ना। तो इस एच की जगह टू आर रख दीजिए, तो कैपिटल क्या आएगा, टू आर प्लस आर यानी कि थ्री आर. ये आपका एच बराबर थ्री आर आ गया। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे क्योंकि हाइट और रेडियस में ही सारा खेल है, तो D H by D T बराबर three D R by D T, ये हम इसको यूज करेंगे, है ना। अब आइए वॉल्यूम पे, वॉल्यूम इसकी क्या है जी, ये नीचे वाले की पहले देख लेते हैं। या इसकी कोन की वॉल्यूम होती है one by three pi R square H, ये तो आप जानते ही हैं। और इसकी इसका वॉल्यूम क्या है, two by three pi R, ये भी हम जानते हैं। लेकिन अभी यहाँ रुकेंगे नहीं, आप जाएं जान लीजिए एच बराबर टू आर है, तो हाइट जहां पर है उसकी जगह आप टू आर रख दीजिए, one by three pi R square into H यानी कि two R plus two by three pi R cube. तो ये कितना बना आपका, ये आर, ये तो ये भी two by three pi R cube बन गया। देखिए टू बाई थ्री पाई और आर स्क्वायर और R two by three pi R cube, ये भी two by three pi I R cube, तो two by three plus two by three को ऐड कर दीजिए आपका, तो ये फोर बाई थ्री आ जाएगा, four by three pi R cube, ये आपका वॉल्यूम है। अब इसका डिफ्रेंशिएट करिए, D V by D T क्या होगा, four pi R three R square का बनेगा थ्री, मतलब आर क्यूब का थ्री आर स्क्वायर बनेगा, फिर D R by D T भी आएगा। लेकिन आप देखिए D R by D T क्या है, D R by D T आपका क्या है, D H by D T divided by three, है ना। यहाँ पर क्या आ रहा है आपके पास, ये D R by D T है, और हमारे पास D H by D T क्या है, three into D R by D T, तो D R by D T क्या हो जाएगा, इसको यहाँ पर थ्री ले आइए, तो आपका बना four pi into three into R square, और इसकी जगह मैं लिख रहा हूँ D H by D T divided by three. तो हमारे पास D H by D T आ चुका है, वो तो हम पहले निकाल चुके हैं three D R by D T, और अभी अभी हमने निकाला क्या, D V by D T, वो क्या है जी, ये आया आपका four pi R square D R by D T, है ना।
हमको चाहिए volume changing with respect to height, मतलब dv बाई dh चाहिए। तो इस वाले को लाइए, इसके नीचे डिवाइड कर दीजिए, यानी कि इसके नीचे ये डिवाइड होगा three d r by d t, ये कट गया आपका four pi r square by three आया। लेकिन अब दिक्कत ये है यहाँ हाइट दिया हुआ है, रेडियस हमारे पास यहाँ दिया हुआ है, तो हमारे पास ये है ना रिलेशनशिप h बराबर थ्री आर, यही तो है। तो h आपका नाइन है और ये थ्री आर, तो आर रेडियस कितना हो गया, थ्री थ्री नाइन, थ्री हो गया। तो इसमें रखिए four pi into three square by three, ये थ्री से एक थ्री कट जा, जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व पाई आ गया और आपका सेंटीमीटर क्यूब बाय सेकेंड, ये आपका उत्तर हो। What is is running into an inverted cone at the rate of pi cubic meters per unit. The height of the cone is 10 meters and the radius of its base is 5 meter. How fast the water level is rising when the water stands 7.5 below the base. तो ये हाइट की बात हो रही है, यहाँ वॉल्यूम की बात हो रही है। अब आप देखिए सेम चीज करेंगे जो हमने अभी अभी एक क्वेश्चन में किया। तो मैं आपको जरा डायग्राम को अपने आप बना के दिखा दूं आपको कि इस तरीके से ये कोन है और इसमें पानी भर रहा है यूं, ठीक है साहब। अब ये इसको हम मान रहे हैं यहां से यहां तक ये हाइट है इसकी, और हाइट कितनी दी हुई हुई है आपको, वो 10 मीटर दी हुई है यहाँ पर देखिए। रेडियस इस बेस का क्या है, यहाँ से यहाँ तक रेडियस, मतलब रेडियस ऑफ द बेस ये आपका 5 मीटर है, तो रेडियस ये हो गया आपका 5 मीटर, ये आर हो गया। अब how fast is the water level is rising when the water stand 7.5 below the base, तो यहाँ से यहाँ तक 7.45 अगर कर दीजिए तो 10 में से घटाइए, ये 7.5 है तो 10 में से घटाइए आपका 2.5 हो गया। 2.5 जब पानी भर गया होगा तब इसका रेट बताना है। तो पहले तो आपको वॉल्यूम का कोन, मतलब कोन का वॉल्यूम पता होना चाहिए। वॉल्यूम क्या होता है कोन का, one by three pi r square h. तो हमको बेसिकली क्या चाहिए, फाइनली हम जब निकालेंगे वो how fast the water level is rising when the water level stands. तो वाटर लेवल राइजिंग का मतलब क्या है, जो हाइट बढ़ रही है घट रही है, आपको dh बाई dt निकालना है इसमें। तो एक चीज तो आपको ये मिल गई कि भाई h बराबर आपका टू आर है, तो r को हम h बाई टू रख सकते हैं। और अभी अभी आपने देखा जो dv बाई dt हमने निकाला था डिफ्रेंशिएट करके, उसमें क्या था, ये वाला देखिए, इसमें यहाँ पर आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें r की जगह h बाई टू रख दीजिए, तो ये आएगा one by three pi, r की जगह h बाई टू रख रहा हूं तो h स्क्वायर बाई टू हो गया है, और d h by d t h square by four हो गया, d h by d t ऐसे रख दीजिए, और plus two by three pi into r की जगह h बाई टू रख रहा हूं इंटू एच और d r by d t, ये आपका आ गया जी, है ना। तो बन क्या रहा है आपका, ये बना आपका एच स्क्वायर बाय फोर और ये three, one by three pi तो जरा बाहर ले लो आप, पाई बाई थ्री बाहर ले लो बल्कि, तो यहाँ बना h square by four d h by d t plus ये हमने पाई बाई टू बाहर ले लिया, ये टू से टू कैंसिल हो गया, और ये है आपका h square, h square d r d r by d t. अच्छा d r by d t अब हो गया, अब तो गड़बड़ हो गया क्योंकि हमको यहाँ तो d h by d t चाहिए, तो d r by d t की जगह मैं वो जो हमने पहले निकाला था d r by d t क्या है, d h by d t by two, तो ये d h by d t यहाँ कर देते हैं बाई टू, ठीक है, d h by d t. अब इससे क्या होगा, d h by d t भी आप बाहर ले सकते हो, बाकी इस, इसमें हम एडिशन सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। तो आपका आ गया pi by three d h by d t, यहाँ से हमने ले लिया, ये हो गया आपका h square by four plus h square by two, तो एक एच स्क्वायर भी ले लीजिए। अब one by two plus one by four कर लीजिए, वन बाई टू बाहर ले लीजिए, one plus one by two आ जाएगा, ये आपका हो गया टू plus one by two यानी कि थ्री बाई टू और नीचे टू है ये थ्री बाई फोर आ गया। समझ रहे हैं ना आप ये? ये आपका थ्री बाई फोर आ गया। तो तीन से तीन हटा दीजिए, आपका आया pi h square by four into d h by d t. ये आपका d v by d t चल रहा है, ध्यान रखिएगा। तो क्या आया? Pi h square by four d h by d t और ये आपका है d v by d t. अब हम और क्या कर सकते हैं इसमें? हम ये कर सकते हैं, हमको d h by d t चाहिए, बेसिकली हमको तो यही चाहिए, तो d v by d t हमको इसको किसी तरीके से हटाना है। वो d v by d t क्या दिया है? The water is running into inverted cone at the rate of pi, तो d v by d t क्या है? Pi cubic metres per unit, तो इसकी जगह आप रख दीजिए पाई, ठीक है। अब इसको इधर ले आइए, तो ये हो जाएगा पाई एच स्क्वायर और यहाँ फोर हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल, तो d h by d t आपका हो गया फोर बाई एच स्क्वायर। अब हाइट कितने हाइट पे कहा इन्होंने? टू पॉइंट फाइव पे, तो d h by d t हो जाएगा आपका four divided by two point five का होल स्क्वायर, टू पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर, जो कि आपका उत्तर आएगा, यहाँ लिख देता हूँ zero point six four metre पर, या मीटर पर मिनट है, तो मीटर पर मिनट, ये उत्तर आएगा आपका d h by d t, ऐसे होगा जी। A man two metre high walks at a uniform speed at six kilometre per hour away from a lamp post six metre high, find the rate at which the length of his shadow increases. तो ये तो हमने कई बार कर लिया है, है ना, ये क्वेश्चन तो आप आराम से कर लेंगे। मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ इसमें। ये आपका लैम्प पोस्ट है, सिक्स मीटर है, ये साहब यहाँ की तरफ जा रहे हैं, ये यहाँ खड़े हुए हैं, तो इनकी जो हाइट है उनका जो शेडो बनेगी वो ये बनेगी, तो इसको एक्स मान लीजिए, इसको वाई मान लीजिए, इनकी हाइट फाइंड शेडो रेट। अब एक, एक बात सुनो, ये दो, दो मीटर है और ये सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा है, है ना। तो ये जो d x by d t है ये अपने पास है, क्योंकि इस दूरी से जा रहा है, ये अपने पास सिक्स किलोमीटर पर आवर है। अब इसको मैं बना देता हूँ जो ट्राइंगल है सिमिलर ट्राइंगल, तो छः बटे दो ये साइड और ये साइड डिवाइडेड बाय दिस पूरा x plus y divided by आपका y, तो टू थ्री ज़ा सिक्स मतलब थ्री वाई बराबर एक्स प्लस वाई, मतलब एक्स हो जाएगा आपका टू वाई। अब डिफ्रेंशिएट कर दीजिए d x by d t बराबर two d y by d t. मैंने आपको बताया d x by d t already अपने पास छः है, तो इसकी जगह छः रख दीजिए, तो ये दो इधर आएगा तो तीन बनेगा, तो d y by d t आपका आ गया थ्री किलोमीटर एन आवर। ये मैंने इसलिए फटाफट बताया क्योंकि इस तरीके के हम क्वेश्चन कर चुके हैं। The surface area of a spherical bubble is increasing at the rate of two centimetre square per second. Surface area की बात हो रही है। When the radius of the bubble is six centimetre at what rate is the volume of the bubble increasing. तो इसमें आपको क्या चाहिए, पहले तो देखिए वॉल्यूम चाहिए और सरफेस एरिया चाहिए। तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप स्फीयर की बात कर रहे हैं, यानी कि इसको हम बबल कह रहे हैं। ये इसका रेडियस है और अब हम इसका पहले सरफेस एरिया की बात शुरू हुई है तो सरफेस एरिया लेंगे। सरफेस एरिया क्या है आपका, है surface area four pi r square. तो सबसे पहले d s by d t कर लेते हैं, ये हो जाएगा two r d r by d t, तो ये eight pi r d r by d t. तो इससे क्या मिला हमको, d s by d t और d r by d t निकालना है तो क्या करेंगे, d r by d t ये हो जाएगा one by eight pi r into d s by d t. आप देखिए यहाँ पर उन्होंने कहा है कि when the radius is six, तो रेडियस आपका जब छह होगा तब क्या होगा, तो रेडियस यहाँ रख दीजिए one by eight into pi into छह to d s by d t. अब d s by d t, the surface area of a spherical बबल इज इंक्रीजिंग, इन्होंने D S by D T दिया हुआ है, ये आपका सरफेस एरिया ही तो चेंज हो रहा है टाइम के साथ, तो इसकी जगह आप रख दीजिए टू सेंटीमीटर स्क्वायर, तो दो से तीन, एट से twenty four, one by twenty four pi हो गया ये सेंटीमीटर पर सेकेंड। अभी आपका D R by D T आ गया। अब आइए आप यहाँ पर इसमें वॉल्यूम पे आ जाइए। वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi r cube. इसको भी ऐसी कर दीजिए, D V by D T कर दीजिए, तो ये हो जाएगा four by three pi r cube का हो जाएगा थ्री आर स्क्वायर, और फिर आपका D R by D T आ जाएगा। तो four pi r square into four pi r square into D R by D T. D R by D T अपने पास है ही, तो इसकी जगह मैं one by twenty four pi लिख देता हूँ, और आर स्क्वायर इन्होंने कहा ही हुआ है कि सिक्स पे निकालिए आप, ये छः पे निकालिए, तो सिक्स इंटू सिक्स, ठीक है जी। तो इसमें क्या क्या हुआ, पाई से पाई गया, सिक्स फोर से ट्वेंटी फोर, फोर यहाँ चला गया, केवल छः बचा, तो सिक्स सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड, क्योंकि वॉल्यूम का रेट है D V by D T R, ठीक है जी। ये इसका उत्तर। इस क्वेश्चन को लेंगे हम अगली बार, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी।